हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे New Zealand के की तोते के बारे में, जो कि दुनिया के बाकी 350 तोतों की प्रजातियों में अलग है। क्या वाकई में की तोता मांसाहार करता है? और अगर हाँ तो मांसाहारी कैसे बना? इन सारे जवाबों को जानने के लिए वीडियो में हमारे साथ बने रहे। दिसंबर 1642 में एबल तास्मन नाम के डच खोजकर्ता ने जब पहली बार New Zealand को खोज निकाला तो उसकी ये मुलाकात बहुत छोटी रही, क्योंकि जब आबेल ने अपने एक साथी को नीचे किनारे पर पानी भरने के लिए भेजा, तब New Zealand के आदिवासी लोगों ने उन पर हमला कर दिया। तब आबेल तास्मन अपने साथी की जान बचाते हुए वहाँ से दूर चले जाना ही बेहतर समझा। एबल तास्मन ने ये मान लिया कि वो आदिवासी आदमखोर थे, लेकिन असल में माओरी आदिवासी आदमखोर नहीं थे। उन्होंने उन पर हमला इसलिए किया था ताकि वो अपने खेतीबाड़ी की उपज को उनसे बचा सके, क्योंकि माओरी आदिवासियों ने उनको घुसपैठ समझ लिया था। ये बात 125 साल बाद ब्रिटिश खोजकर्ता कैप्टन जेम्स कुक ने समझी, जब 1769 में वो New Zealand पहुँचा, जहाँ पर उसने और उसके साथियों ने काफी महीने बिताकर वहाँ की जमीन, मौसम वगैरह की जरूरी जानकारी इकट्ठा की और वापस इंग्लैंड जाकर वहाँ के लोगों को बताई। जब लोगों ने New Zealand के बारे में सुना, तब लोगों ने New Zealand को अपना नया घर मानने की ठान ली। लोग जब New Zealand पहुँचे तो उनको पता चला कि New Zealand में बारिश तो होती है, लेकिन इतनी नहीं कि वहाँ पर आलू, गेहूँ जैसे चीज़ों की लगातार खेती बाड़ी हो सके। लेकिन लगातार हो रही धीमी बारिश में वहाँ पर हरियाली बहुत थी, जहाँ पर घास बहुत अच्छे से उगती थी। तब लोगों ने सोचा कि क्यों न यहाँ पर पशुपालन का काम शुरू कर दिया जाए, खासकर भेड़ के पालन का, क्योंकि उससे लोगों को भेड़ से ऊन भी मिल सकता है और उससे उनके खाने की कमी भी कम हो सकती है। तो तब वहाँ पर भेड़ बकरियों को पालने का एक बहुत बड़ा पशुपालन उद्योग शुरू हुआ, जिसने वहाँ के लोगों को धीरे-धीरे अमीर बना दिया। भेड़ से मिले ऊन और उनसे बनी चीज़ों का निकास करके वहाँ के लोग बदले में अनाज और बाकी ज़रूरी चीज़ें आयात करने लगे। धीरे-धीरे वहाँ पर लोगों की अमीरी बैंक बैलेंस से ज़्यादा भेड़ों की संख्या तय करती थी, क्योंकि एक भेड़ की कीमत लाखों में जाती थी। और कुछ लोग जो पशुपालन या यूँ कहे कि भेड़ पालन के काम से जुड़ी हुई थी, उनमें से कईयों के पास एक हज़ार से लेकर दस हज़ार तक भेड़ की संख्या हुआ करती थी और उनकी लगभग पूरी आमदनी इसी बात पर निर्भर करती थी। लेकिन 1860 में जब सर्दी शुरू हुई तो भेड़ों की रहस्यमय तरीके से वहां पर मौतें होने लगी। शुरुआत में किसी ने इस बात पर ध्यान नहीं दिया, क्योंकि लोग पहले भेड़ों की गिनती रोज-रोज नहीं करते थे। अगर एक दो भेड़ कम लगते भी थे तो वो लोग ये सोचते थे कि कोई भेड़ बीमार या कमजोर होगा जो भीड़ से पिछड़ गया होगा और पिछड़े हुए भेड़ का शिकार किसी जानवर ने कर दिया होगा। लेकिन धीरे-धीरे जब बहुत सारे भेड़ों के मृत शरीर देखे जाने लगे, जो ज़्यादा रहस्यमयी लग रही थी। और उसमें भी एक बात जो बहुत अजीब लग रही थी वो ये कि अगर किसी शिकारी जानवर ने भेड़ का शिकार किया तो उस शिकारी जानवर के पंजों के निशान या खून की बूंदें कहीं आसपास दिखाई क्यों नहीं दे रही थी। लेकिन फिर जब गर्मी का मौसम शुरू हुआ तब सब ठीक रहा, तो इस बात पर ज़्यादा किसी ने ध्यान नहीं दिया। लेकिन फिर आने वाले हर साल में सर्दी का मौसम शुरू होता था और बहुत सारे भेड़ों के मृत शरीर दिखे जाने लगे थे। एक चरवाहे ने अनुमान लगाया कि कहीं कोई शिकारी पक्षी तो ये काम नहीं कर रहा है। लेकिन दूसरा सवाल यह भी था कि बाज जैसे शिकारी पक्षी जो होते हैं वो ज़्यादातर सांप या मेढक जैसे छोटे जानवरों का शिकार करते हैं। उन छोटे जानवरों के मुकाबले इतने बड़े कद के जानवर का शिकार कौन कर सकता है। तब लोगों ने और चरवाहों ने चौकन्ना होकर पहरेदारी शुरू की। तब एक दिन कुछ चरवाहों ने देखा कि एक की प्रजाति के एक तोते के पंजों में ऊन फंसा हुआ था, इसलिए सब की पर शक करने लगे। लेकिन 1868 में जेम्स मैकडोनल्ड नाम के चरवाहे ने अपनी आंखों से की को भेड़ पर हमला करते हुए देखा। इस हमले में की ने अपनी नुकीले पंजे से भेड़ की पीठ पर अपनी पकड़ जमा ली और बाद में अपनी तीखी नुकीली चोंच को भेड़ की पीठ में चुभोकर उसको घायल करके उसके शरीर के उसी हिस्से का मांस का टुकड़ा निकालकर खाने लगा। बेजुबान भेड़ दर्द से बचने के लिए उछलने लगा। उस समय तो घायल भेड़ का बचाव कर लिया गया था, लेकिन इसके साथ बहुत सारे सवाल भी खड़े कर दिए थे कि जब दुनिया के सारे तोते फलाहार करते हैं तो की मांसाहारी कैसे बना। इसका जवाब है की का कद, जो कि 18 से 20 इंच तक जाता है और कभी कभार 22 इंच तक भी जाता है। इसके चलते उसकी खुराक भी बाकी तोते की प्रजातियों से भी ज्यादा है। गर्मी के मौसम में की भी फलाहारी करता है, लेकिन सर्दियों में जब कहीं कुछ भी नहीं उपजता तो मांसाहारी बन जाता है। पहले की शियर वाटर नाम के समुद्री पक्षी के बच्चों का शिकार करता था, लेकिन उसके लिए उसको पहाड़ों से दूर समुद्र किनारे की तरफ उड़ान भरनी पड़ती थी। लेकिन जब New Zealand में भेड़ों की आबादी इंसानी आबादी से ढाई से तीन गुना बढ़ गई तो की के लिए शेयर वाटर के बदले भेड़ का शिकार करना आसान बना। और इसके लिए भी यह अनुमान लगाया जाता है कि इंसानी जिम्मेदार है, क्योंकि जब चरवाहे भेड़ की चमड़ी सुखाने के लिए रखते थे तब उस चमड़ी के बीच फंसे हुए मांस के टुकड़े को किसी की ने खाया होगा और उसका स्वाद उसने चख लिया होगा। धीरे धीरे जब आधुनिक मशीनों ने चमड़ी सुखाने का काम शुरू कर दिया तब की ने भी शिकारी का किरदार निभाना शुरू कर लिया। शिकार एक की करता है, लेकिन बाद में बहुत सारे की आकर शिकार को खाने में जुट जाते हैं। एक झुंड में 12 से 13 की तोते होते हैं और इतने सारे की मिलकर भी एक शिकार को पूरी तरह खा नहीं सकते हैं। लेकिन जब उनको दोबारा भूख लगती है तब वो नए भेड़ का शिकार करते हैं। एक समय ऐसा भी आया कि New Zealand की सरकार भी की के शिकार की आदत से बहुत परेशान हो चुकी थी, क्योंकि एक भेड़ के शिकार का मतलब New Zealand को आर्थिक नुकसान होता था। इसलिए जब चरवाहों के पालतू और घरेलू कुत्ते भी जब की से भेड़ों की रक्षा नहीं कर पाए तब सरकार ने ऐलान किया कि अगर कोई एक की को मारता है तो बदले में उनको पैसे दिए जाएंगे। सरकार के इस ऐलान के बाद New Zealand में जितने भी बेरोजगार लोग थे, उसके अलावा जो चरवाहे भी थे, वो अपने पास बंदूक रखने लगे और वो हमेशा की के शिकार के लिए तैयार रहते थे। बेरोजगार लोग इससे आमदनी कमाना चाहते थे और चरवाहा जो थे वो अपने भेड़ों को सुरक्षित रखना चाहते थे और इसी के चलते 100 साल के अंदर डेढ़ लाख से भी ज़्यादा की तोते को मार दिया गया। जब New Zealand सरकार की नज़र में ये बात आई कि की की आबादी लुप्त होने की कगार पर है, तब उन्होंने की के शिकार पर प्रतिबंध लगा दिया। लेकिन इसके बाद भी की की आबादी लगातार घट रही थी, क्योंकि एक तरफ New Zealand में शहरीकरण बढ़ रहा था, जिसकी वजह से लीड धातु का इस्तेमाल भी कंस्ट्रक्शन कार्य में होने लगा था, जो कि की के लिए जहर साबित हुआ और उनकी मौत भी समय से पहले होने लगी थी। तो New Zealand सरकार ने भी की को बचाने के लिए कदम उठाए। सबसे पहले की की आबादी पाँच हजार बची है, ये जानकर सरकार ने 1953 में बने वाइल्ड लाइफ एक्ट की सूची में की का नाम शामिल कर दिया और लोगों को साथ साथ उसके बारे में जागरूक भी करते गए। लेकिन इन सब के बाद भी कभी कभी लोग की का शिकार करते रहते थे। सरकार ने की को माउंट रुआपेक पर एक सुरक्षित आवास भी दिया। 1967 में New Zealand सरकार ने की को तब सम्मान दिया जब वहां की 10 डॉलर की करेंसी नोट पर उसका फोटो लगाया जाने लगा और यह सम्मान 25 साल तक की को मिलता रहा, जो कि 1992 तक रहा। इसके चलते जब 1986 में की की आबादी एक से पाँच हजार तक के बीच थी, वो आज के समय में बढ़कर तीन से सात हजार के बीच है। सोचने वाली बात यह है कि हजारों सालों से कुदरत की गोद में अस्तित्व बनाए हुए की को इंसानों ने सिर्फ 300 साल के अंदर ही लुप्त होने की कगार पर ला खड़ा कर दिया। अगर आपको हमारी मेहनत अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। अगर आप आगे भी इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन बटन दबा दीजिए। बहुत जल्द मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। अभी के लिए इतना ही। Have a good day.